Hello everyone, so today we are going to discuss current affairs 24th and 25th August. ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले एज you know के जो रिसेंट जो भी एग्जांपल आती हैं या कुछ ऐसी रिपोर्ट जो इंपॉर्टेंट होती है मेंस के लिए, वो भी हम डिस्कस करते हैं। And then after we will discuss the important from prelim perspective topics, right. Okay, तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। Mains value addition के अंदर देखते हैं दोस्तों, पहले एजुकेशन के ऊपर। एजुकेशन के ऊपर हमें जो कंसेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए कि भाई इंडिया का एजुकेशन सिस्टम कैसा होना चाहिए, ये ऐसे के अंदर भी पूछा जाता है कि वैल्यूज़ इन एजुकेशन है ना, जैसे देशभक्ति करिकुलम हमने कल क्लास में पढ़ा था, वहाँ पे बोला गया भाई जो वैल्यूज़ हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ हैं, बिहेवियर चेंज करना है बच्चों का, ये बात की गई। दूसरी बात है कि अब हमारे पास एक तो था ऑनलाइन सिस्टम, उसके ऊपर भी रिपोर्ट है, वो भी हम पढ़ेंगे। दूसरी बात है कि जो हमारा नॉर्मल एजुकेशन सिस्टम चलता है वहाँ पे हम बुक कल्चर बहुत चलता है कि बुक के अंदर जो भी लिखा गया बस वही पढ़ाना है ना। करंट अफेयर, अगर आप आपको पता है कि आपने जब स्कूल टाइम में पढ़ा, अब UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो, यहाँ पे आपको पता है करंट अफेयर की बहुत इंपॉर्टेंस है। अब ऐसी ही चीज़ें जो थी उस टाइम पे एजुकेशन के ऊपर जो स्कूल टाइम में नहीं थी, ठीक है जी। तो इसके कंटेक्स्ट के अंदर आप लिखोगे तो यहाँ पे दो हमारे पास केस स्टडी हैं। एक शांति निकेतन स्कूल है, रविंद्रनाथ टैगोर ने चलाया था ये। तो यहाँ पे क्या था कि जो बच्चों की क्लास लगती थी वो पेड़ के नीचे लगती थी और जो बच्चों का सिलेबस होता था वो रिलेटेड टू Environment होता था, जो उसकी सराउंडिंग वर्ल्ड के अंदर जो भी चल रहा है उसके बारे में बच्चे को इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए, अप टू डेट होना चाहिए। इसी के बेस के ऊपर ये कंसेप्ट लेके आए। तो यहाँ पे वो दूसरी पनिशमेंट जो फिजिकल पनिशमेंट देते थे स्कूल में वगैरह, वो वहाँ पे कल्चर नहीं था, ठीक है जी। तो जो बच्चा था उसके अंदर एक आता है ना कि साइंटिफिक टेम्पर आ जाता है, वो चीज़ों को पता होना चाहिए उसको कि भाई कि क्या कौन सी चीज़ अब ऐसा क्यों है, है ना। जब रास्ते में भी जा रहा है कि ठीक है ट्रीज़ हैं, कि हम बोलते हैं कि जी ऑक्सीजन लेते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड रात को वो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, जो भी हमारा जो सिस्टम चलता रहता है कि क्या वाकई में ऐसा होता है या नहीं होता, ये सारा जो चीज़ें हैं बच्चों को पता होना चाहिए, उसी के बेस के ऊपर ही है। और यहाँ पे जो बच्चा और Environment का एक बॉन्डिंग बन जाती है, सोसाइटी में क्या हो रहा है ये सारी नॉलेज होनी चाहिए। यही आपने आंसर लिखना है। जब आपको UPSC पूछती है कि भाई ठीक है एजुकेशन सिस्टम के अंदर क्या क्या खामी है, तो वहाँ पे आप एक यहाँ मेंस में आप यूज़ करोगे एग्जाम्पल, लेकिन जब ऐसे है वहाँ पे आप पूरा ये केस थोड़ा सा एक पैराग्राफ के अंदर डिस्कस भी कर सकते हो। उसके अलावा विद्यागमम प्रोग्राम ये कर्नाटका ने स्टार्ट किया था। यहाँ पे भी अब कोविड के टाइम के ऊपर इन्होंने स्टार्ट किया कि जैसे टीचर गया, अब कुछ बच्चे इकट्ठे हो गए, ग्रुप बना लिया, वहाँ पे क्वेरीज चल रही हैं कि ठीक है कुछ चीज़ें टीचर ने पूछी, कुछ बच्चे ने पूछी, तो एक डिस्कशन चीज़ है। तो डिस्कशन में हमेशा जो बच्चा है उसके अंदर कॉन्फिडेंस आता है, वो चीज़ें पूछता है कि भाई सर ये क्यों होता है, वो क्यों होता है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो चिल्ड्रन के डेवलपमेंट के लिए। तो ये आप करंट की एग्जाम्पल ले लेना, वो आप पास्ट की एग्जाम्पल ले लेना, ठीक है जी। अब एजुकेशन के जो कोविड नाइन्टीन आया, उसके बाद ऑनलाइन एजुकेशन चली, हमने काफ़ी केस स्टडी भी पढ़ी इसकी पास्ट में, तो उसके डेटा भी बहुत हमारे पास है। तो यहाँ पे जो पार्लियामेंट्री कमेटी है उसने एजुकेशन सिस्टम के ऊपर जो कोविड का इंपैक्ट क्या हुआ उसके ऊपर रिपोर्ट दी। उसने बोला अराउंड 24 करोड़ है जो लोगों ने एक साल के लिए स्कूल मिस किया, एज you know कि भाई सारे स्कूल बंद थे। यहाँ पे seventy five percent, seventy seven percent, ठीक है जी, वो चिल्ड्रन है जो एक्सेस ही नहीं था ऑनलाइन के। अगर आप रूरल एरिया के अंदर देखो बहुत से गरीब लोग हैं, उनको कहाँ एक्सेस होगा ऑनलाइन का, है ना। उसके अलावा अगर आप गवर्नमेंट स्कूल में देखो तो ऑनलाइन का कुछ खास है ही नहीं था, है ना, क्लासेस चल ही नहीं रही थी। इसके अलावा तो यहाँ पे इसने ये बोला है online education is not a real education, ठीक है। आपको UPSC ये भी पूछ सकती है कि या आपको स्टेटमेंट दे दी online education is not a real education, discuss करो भाई इसको, ठीक है। मेंस के अंदर ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ड्रॉप आउट्स वो भी इंक्रीज हुआ है सेकेंडरी लेवल के ऊपर, ये रिपोर्ट ने बोला। आपके लिए एक ये वाली इंपॉर्टेंट है, एक जो सेकंड 77%, बस ये हमारे लिए दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये हमने ध्यान में रखनी है। इसके अलावा बात करते हैं वुमेन एम्पावरमेंट की। सुप्रीम कोर्ट ने अभी रिसेंटली जजमेंट दी। अब ऐसी जजमेंट पेपर टू के अंदर जब Polity के लिए क्या होता है कि value addition का मतलब क्या है, जब Polity का आप आंसर लिखते हो वहां पे जो इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हैं, आर्टिकल्स हैं, वो मेनली value addition होते हैं या फिर बड़ी रिपोर्ट हो। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ किया कि एनडीए के एग्जाम के अंदर वो अब वुमेन को भी अलाउ किया गया, तो ये भी एक वुमेन एम्पावरमेंट का एक पॉजिटिव स्टेप है। तो यहाँ पे आपने सुप्रीम कोर्ट की सीधी जजमेंट ही नोट करनी है वहाँ पे। तो आपने UPSC मेंस के अंदर जब आंसर लिखोगे तो ये एक value addition है, यहाँ पे आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है जी। फार्मर एम्पावरमेंट, देखो जो हमारे शीप्स हैं जो इंडिया के अंदर, उनकी जो वूल है वो बड़ी कोर्स है, सॉफ्ट नहीं है इतनी, ना ही इतनी फाइन है, ठीक है जी। तो अब बहुत सारे यहाँ पे जो पास्टोरल Economy को बहुत नुकसान होता था, तो अभी रिसेंटली इन्होंने क्या किया उत्तराखंड के अंदर, उन्होंने बोला कि जो इंडिजीनियस हमारी जो स्पीसीज है, है ना, और जो ऑस्ट्रेलियन स्पीसीज है, उन दोनों को क्रॉस ब्रीडिंग कराएंगे ताकि जो हमारी जो शीप है उसकी भी जो वूल है उसकी क्वालिटी अच्छी है। तो इसीलिए पहले तो अच्छी नहीं थी, है ना, तो हम फॉरेन से न्यूजीलैंड हो गया, ऑस्ट्रेलिया, वहाँ से इंपोर्ट करते थे, तो अब ये बेनिफिट होगा। एक डेटा हम और वहाँ पे ऐड ऑन कर सकते हैं मेंस के अंदर कि इंडिया थर्ड लार्जेस्ट है शीप की पॉपुलेशन के अंदर, लेकिन जो यील्ड है जो वूल की वो वर्ल्ड एवरेज से कम है। बस इतना आपने ध्यान रखना है। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपने मेंस के अंदर लिखनी है। अब Smog टावर की बात करते हैं। देखो बहुत से एफर्ट कर लिए हमने, ठीक है, आपने ऑड इवन लगा दिया, सब कुछ लगा दिया। हुआ क्या कि भाई जो स्टबल बर्निंग बहुत चल रही थी स्टेट्स के अंदर, ठीक है दोस्तों। अब स्टबल बर्निंग इतनी ज़्यादा चल रही थी, चाहे आप पंजाब, यूपी, हरियाणा, अब दिल्ली भी साथ में मिलकर काफ़ी मीटिंग्स हुई, बाद में सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में ये बोला दिल्ली गवर्नमेंट एंड सीपीसीबी जो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, दोनों को बोला कि भैया आप Smog टावर लगाओ, ठीक है जी। अब Smog टावर के इसके बाद आईआईटी बॉम्बे ने प्रपोजल भी दिया कि कैसे हम लगाएंगे, ये वो सारा उसके अंदर टेक्नोलॉजी बताई। तो अब पहला जो Smog टावर है पायलट बेस के ऊपर, इसके ऊपर स्टडी करेंगे क्या ये वाकई में ही पोल्यूशन को कम करता है नहीं करता। दिल्ली ने अभी इंस्टॉल किया जो सीएम केजरीवाल ने अलाउ किया है। अब ये Smog टावर करता गया है। देखो अलग अलग टाइप के Smog टावर हैं। जो दिल्ली वाला है उसके अंदर क्या है, यहाँ पे अगर देखोगे आप तो फैन लगे हुए हैं बहुत से, है ना, नीचे। यहाँ पे फैन जब चलेंगे, जैसे एग्जॉस्ट फैन चलता है, तो अंदर नेगेटिव प्रेशर क्रिएट करेंगे, है ना, अंदर से एयर बाहर लेके आएंगे। अब यहाँ पे क्या होगा, पोल्यूटेड एयर अंदर आएगी, ठीक है जी। पोल्यूटेड एयर अब यहाँ पे चलेगी, बहुत सारे हमारे पास फिल्टर हैं जो पोल्यूटेड एयर को फिल्टर करते रहेंगे, पार्टिकुलेट मैटर को वो फिल्टर कर देंगे, क्लीन एयर यहाँ से बाहर वापस आ जाएगी। अगर चाइना का मॉडल देखें तो उनका उल्टा है इससे, उन्होंने यहाँ से इंट्रोड्यूस किया, ठीक है जी, यहाँ से इंट्रोड्यूस किया और वहाँ से उनकी जो फ्रेश एयर निकलती है, ठीक है दोस्तों। अब यही है इसका कंसेप्ट जो अपना Smog टावर लगाया। लेकिन अब क्या Smog टावर ये अपना इतना ज़्यादा पोल्यूशन को कम कर पाएगा नहीं कर पाएगा, इसके ऊपर डिबेट है दोस्तों, ठीक है जी। अब इसके ऊपर क्या रिजल्ट निकलता है दो साल के लिए, यहाँ पे काफ़ी कुछ स्टडी करेंगे उसके बाद पता चलेगा। इसके लिए एक्स्ट्रा जो एडिशनल हमें इसके लिए ये याद रखना आपने, Smog टावर की क्या इफेक्टिवनेस है इसके ऊपर अभी तक हमारे पास कोई खास एविडेंस नहीं है, ठीक है जी। अब Smog टावर के बाद अब पास्ट के अंदर 2019 के अंदर जब सुप्रीम कोर्ट का मामला आया था तब काफ़ी ये चले थे कि एक चला था वायु विंड ऑगमेंटेशन प्यूरिफाइंग यूनिट। ये देखो यहाँ से एयर अंदर जाएगी, ठीक है जी, अगर ये वाला कलर यूज, यहाँ से एयर अंदर जाएगी और वहाँ से बाहर चली जाएगी। तो इसके अंदर भी फैन लगा है जो एयर को सक करेगा, उसको फिल्टर करेगा और उसके बाद बाहर निकाल देगा। 500 मीटर स्क्वायर मीटर तक ये अपना एयर को प्यूरिफाई कर सकता है। लेकिन अब रिसेंटली रिपोर्ट आई थी, वहाँ पे बोल दिया कि भाई ये भी काम कुछ हुआ नहीं। इसके अलावा एक हेपा है, फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर आप देखोगे घर के बाहर जो वहाँ पे भी ये लगे हुए हैं, ये भी उसी का भी, इसका भी वही काम है, ऑलमोस्ट 0.3 माइक्रोन तक ये फिल्टर कर देता है। इवन अपना जो Smog टावर लगाया है वो भी 0.3 तक चला जाता है, जो उसके स्मॉल फिल्टर्स हैं, ठीक है। खैर आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए, उसका मेथड पता होना चाहिए, मेंस के अंदर आपको ये वाला मैटर पता होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। Okay, India turning point, how climate action can drive economic future. अब देखो climate change के ऊपर तो हमने बहुत डिस्कस किया कि भाई climate change है उसके ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, कोस्टल एरिया, ये सारा हमने डिस्कस किया। लेकिन अब बात आती है कि मेंस के अंदर मार्क्स कैसे लेने हैं, वहाँ पे बंदा फंस जाता है कि जब आपने कोई फैक्ट देना होता है, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट आई है, ठीक है जी, इसका नाम है India turning point, how climate action can drive our economic future. अब ये रिपोर्ट ये बोलती है कि भाई अगर मान लीजिए इंडिया ने एफर्ट किया तो climate change को अंदर है ना, काफ़ी सारे हमने एफर्ट किया है तो ग्रीन हाउस गैसेस को कम कर दिया, तो इंडिया को इकोनॉमिक गेन होगा आने वाले सालों में। अगर इंडिया ने नहीं किया तो टेम्परेचर बढ़ेगा, बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, तो इकोनॉमिक लॉस होगा, ठीक है जी। रिपोर्ट ये बोलती है, यहाँ पे आप देखोगे, ठीक है जी, कि भाई जैसे मान लीजिए climate change हुआ, आपको पता है टेम्परेचर बढ़ता है, तो जो लेबर काम करती है बाहर उसकी वर्क एफिशिएंसी कम हो जाती है क्योंकि गर्मी बहुत रहती है, सी लेवल राइज करता है, कोस्टल कम्युनिटी उनको दिक्कत होती है, है ना। उसके अलावा अगर आप देखो क्रॉप यील्ड वो कम होती है तो फार्मर को नुकसान होता है, तो अलग अलग सेक्टर को अलग अलग लेवल के ऊपर नुकसान हो रहा है। अब इसके तहत जो इकोनॉमिक लॉस होगा इंडिया को, अगर इंडिया कोई एक्शन नहीं लेता है तो अराउंड 35 ट्रिलियन डॉलर जो है आने वाले 50 सालों में जो इंडिया का पोटेंशियल है जो जनरेट कर सकती है वो लॉस हो जाएगा।
अगर एक्शन लेते हैं तो अराउंड 11 ट्रिलियन का ये रिपोर्ट बोलती है इकोनॉमिक वैल्यू इंडिया को होगी। अब ये रिपोर्ट अब ऐसा है कि जैसे मान लीजिए आपने UPSC मेंस में आंसर लिख रहे हो, वहाँ पे आपने सब कुछ लिख दिया, सारे बच्चों ने सब कुछ लिखा है, जिसने एक दो फैक्ट ऐसे जस्टिफाई कर दिया अपनी बात को, एक आधा फैक्ट डाल के, उसी के मार्क्स हैं, बस यही हमने ध्यान रखना है। ओके, Acetabularia jalakanyakae, ठीक है जी, ये क्या है बेसिकली, अभी रिसेंटली जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी पंजाब बठिंडा, इन्होंने एक नई स्पीसीज जो मराइन एल्गी है वो डिस्कवर की है। पहली बात मैंने बताया कोई भी नई स्पीसीज आती है आपने ये ध्यान रखना है कि उस वो है क्या। जब UPSC पूछती है, मान लीजिए ये उसने लिख दिया रिसेंटली, ये न्यूज़ के अंदर था, ये क्या है, कौन सी स्पीसीज है, कोई एक्सटिंक्ट हो गई है, कुछ ऐसा है, तो ये एल्गी है, ठीक है जी, ग्रीन एल्गी है। तो यहाँ पे ये मिली कहाँ पे, अंडमान निकोबार में। दूसरे टाइप का क्वेश्चन UPSC का होता है कि वो स्पीसीज का नाम दे देती है और नीचे रीजन दे देगी कि भाई नॉर्थ ईस्ट में पाई जाती है, अंडमान निकोबार में, लक्षद्वीप में, गुजरात में, बताओ चारों एरिया में से कहाँ पे पाई जाती है, तो वहाँ पे आपने ध्यान रखना है। अब ये इसके जो बेसिकली अम्ब्रेला टाइप है, ठीक है जी, एक बड़ा इसका सेल है, उसके अंदर न्यूक्लियस है। एज सच ये ज़्यादा डिटेल में UPSC नहीं जाती, लेकिन हाँ दो टाइप के क्वेश्चन, ये क्या है, ये ग्रीन एल्गी है। सेकंड ये कहाँ पे अंडमान निकोबार के अंदर हमें देखने को मिली है। अब एल्गी के ऊपर फीचर अगर लास्ट ईयर का क्वेश्चन देखें तो UPSC ने साइंस के बेस के ऊपर, जो बेसिक साइंस के ऊपर क्वेश्चन पूछा था, तो यहाँ पे एल्गी के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ सकती है। आपको पता है फोटोसिंथेसिस करती है, अगर हम देखें कि भाई कोरल रीफ के अंदर भी एल्गी होती है, वहाँ पे फोटोसिंथेसिस करती है, कोरल को फूड प्रोवाइड करती है। लाइकन के अंदर भी एल्गी होती है, वहाँ पे भी फूड प्रोवाइड करती है, है ना। अब एल्गी अगर UPSC बोले algae is is a we can say algae always a unicellular organism, वो स्टेटमेंट गलत होगी। It can be unicellular, it can be multicellular, ठीक है जी। अब इसकी रूट स्टेम वगैरह वो नहीं होती, क्योंकि बहुत ही बेसिक अगर आप किंगडम की बात करें तो वहाँ पे बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर पाई जाती है, यहाँ पे रूट वगैरह इतनी डेवलप नहीं होती, बस ये ध्यान रखना है। इसके अलावा दोस्तों कोरल, अगर मान लीजिए हमारी बॉडी के अंदर जैसे कोई फॉरेन से जैसे बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर गया, ठीक है जी। अब हमारी बॉडी रिस्पॉन्स कैसे करेगी, व्हाइट प्लस ब्लड सेल के अंदर फैगोसाइटिक सेल होते हैं, ठीक है, फैगोसाइट्स बोलते हैं उनको, जैसे न्यूट्रोफिल है, जैसे अपना मोनोसाइट है। अब ये क्या करते हैं, जैसे ये बैक्टीरिया है हमारी बॉडी के अंदर एंटर हुआ, अब इसको इनगल्फ कर लेंगे, मतलब अब ये देखो सेल ने जो फैगोसाइट है ये पूरा ऐसे घूम गया, इसको ये वाला पोर्शन अंदर चला गया, इसके बाद ये पूरा इसके अंदर चला गया और इसको डिग्रेड कर देता है। ये है हमारा एक जो बॉडी का रिस्पॉन्स के बॉडी को प्रोटेक्ट कैसे करना चाहे, बाहर से बैक्टीरिया आ रहा है, वायरस आ रहा है, ठीक है। ये एंटीबॉडी के साथ भी एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी भी क्रिएट करता है, ठीक है जी, लेकिन वो बहुत डिटेल के अंदर चला जाएगा, उतना हमें ध्यान नहीं रखना। हाँ, इतना फैगोसाइट्स ऐसे काम करते हैं, हमारा इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाते हैं। अब क्या ये कोरल के अंदर होता है या सी एनिमल जो एनिमल है उसके अंदर होता है? तो अभी रिसेंटली एक स्टडी थी, उसने ये स्पेशलाइज्ड इम्यून सेल जो है फैगोसाइट्स, ये सी कोरल के अंदर भी पाए गए हैं, ठीक है। अब आपको UPSC पूछ ले मान लीजिए कि इम्यूनिटी जो है मेनली के, जैसे सपोज करो, अब इसी स्टेटमेंट को मैंने बनाना है, घुमाना है, कैसे घुमाएंगे? अब UPSC पहली स्टेटमेंट में पादे वो के भी जो climate change है, है ना, उसकी वजह से जो कोरल है वो फ्यूचर के अंदर उनकी पॉपुलेशन जहाँ उनका नंबर डिक्रीज कर जाएगा। आप बोलोगे सही स्टेटमेंट है, बिल्कुल ठीक है, है ना, चांसेस हैं डिक्रीज कर जाएगा। दूसरा, अब ये इसलिए डिक्रीज कर जाएगा क्योंकि उनके अंदर कोई स्पेशलाइज्ड इम्यून सेल नहीं है जो उनको इम्यूनिटी प्रोवाइड कर सके। अब देखो यही क्वेश्चन है, पहले से मर्ज करके जो पास में UPSC ने पूछा, मर्ज करके क्वेश्चन बना दिया, वहां पे आप फर्स्ट आओगे। इसीलिए छोटी छोटी इंफॉर्मेशन को कैसे यूज करना है UPSC से बेटर कोई नहीं जानता, ठीक है। तो स्पेशलाइज्ड इम्यून सेल जिनको फैगोसाइट बोलते हैं वो डिस्कवर किए गए हैं। अब ये फ्यूचर के अंदर अब कैसे इम्यूनिटी काम करती है इसके ऊपर स्टडी होगी, ठीक है। बस इतना ही इसके अंदर याद रखना है। और कैसे काम करता है मैंने आपको बता दिया, ह्यूमन सेल के अंदर भी, बॉडी के अंदर भी ऐसे ही काम करता है, ठीक है। लेकिन इसके बाद और अब शैलो कोरल जो थे, हमने ट्रॉपिकल कोरल रीफ सारे पढ़े डिटेल के अंदर, ठीक है जी। अब यहाँ पे हमने डीप कोरल, सी कोरल पढ़ने हैं। अगर आप शैलो कोरल की बात करें तो अगर किसी ने नहीं पढ़े, ट्वेंटी फोर्थ जून डीएनडी यहाँ पे हमने पूरे डिटेल के अंदर डिस्कस किया था, ठीक है, क्योंकि वो तो बहुत बड़ा टॉपिक है, तो अगर आपने नहीं पढ़े तो उसको आप देख लेना। लेकिन क्या आप UPSC पूछे कि कोरल सिर्फ ट्रॉपिकल रीजन के अंदर होते हैं जहाँ पे वार्म क्लाइमेट होता है ना? नहीं, ऐसा नहीं है। डीप कोरल जिनको कोल्ड कोरल भी बोलते हैं वो बहुत ही डेप्थ तक होते हैं। अगर हम बात करें कि सी की, तो हम बोलते हैं जी सनलाइट जा रही है नीचे, जहाँ पे कोरल है उसके अंदर एल्गी, एल्गी तो फोटोसिंथेसिस करती है, तो भाई उसको तो लाइट चाहिए, तो जहाँ तक लाइट पहुंचती है कोरल वहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है जी। लेकिन जो डीप सी कोरल है इनको एल्गी की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इनके अंदर इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है जो हमने यहाँ पे कवर करना है। मैं पहले आपको बताऊंगा ये पॉइंट टू पॉइंट, उसके बाद आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। पहले है कि जो डीप सी कोरल है, है ना, डीप सी नाम से पता चलता है, लेकिन अगर UPSC इस टर्म को कोल्ड कोरल रख दे, है ना, कोल्ड कोरल भी बोला जाता है, तो वो भी डीप सी के अंदर पाए जाते हैं। अब इनके अंदर एल्गी तो इट मीन्स कि डीप सी के अंदर भी सनलाइट कहाँ से जाएगी, अगर सनलाइट नहीं है तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगी, इसीलिए एल्गी की इसको जरूरत नहीं है। तो जो शैलो कोरल है वो शैलो वाटर के अंदर होती है, है ना, जो अपनी ट्रॉपिकल रीजन के अंदर जो कोरल देखने को मिलती है। अब डीप सी कोरल तो deep sea throughout the ocean हो जाती है, लेकिन शैलो कोरल कहाँ पे है, वो ट्रॉपिकल रीजन के अंदर, जो हम बुक्स में या ज्योग्राफी के अंदर या फिर Environment के अंदर आप नॉर्मली पढ़ते हो। इसके अलावा जो शैलो कोरल है उसकी डाइवर्सिटी ज़्यादा है, लेकिन डीप सी कोरल की डाइवर्सिटी कम है। अगेन मैंने बता दिया डीप सी कोरल जो है वो एल्गी के ऊपर डिपेंड नहीं है, फोटोसिंथेटिक एल्गी, लेकिन हाँ जो शैलो कोरल है वो उसके ऊपर डिपेंड है। अब सवाल ये होता है कि जैसे एल्गी है वो तो फूड प्रोवाइड करती है ना, तो शैलो कोरल को तो फूड प्रोवाइड कर रही है, लेकिन फिर डीप सी को कहाँ से आ, लेते हैं food? Deep sea basically feed करते हैं जो प्लैंकटन है उनके ऊपर फीड करते हैं, या फिर उनसे जो डेब्रिस है क्रिएटेड है उसके ऊपर फीड करते हैं, ठीक है जी। तो इसीलिए अगर आप देखोगे कि एल्गी बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर कोरल को प्रोवाइड करती है, इसीलिए डीप सी के अंदर तो है नहीं, तो डीप सी मोस्टली जो वाइटिश कलर की हमें देखने को मिलती है दोस्तों, ठीक है। ये आपने, हाँ, अब इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से।
सिद्धेश्वर पूछ लें करंट अफेयर कब तक करना है? ओके, करंट अफेयर जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए सितंबर तक, जो आपका अक्टूबर टेन को है, आप कोशिश करें पंद्रह दिन तक बस आप करें, मतलब लास्ट पंद्रह दिन छोड़ दें, क्योंकि UPSC का जो एग्ज़ाम है वो उसी टाइम के ऊपर पेपर आपका बनता है, तो उस हिसाब से आपको करने पड़ेंगे और क्वेश्चन वहाँ पे रोज रोज बनते हैं। तो इन्होंने पूछा है smog tower, smog tower basically air purifier है, ठीक है। जैसे आपके घर में एग्जॉस्ट फैन लगा होता है, बाहर से एयर बाहर, अंदर से एयर बाहर जाती है, अब ऐसे ही वहाँ पे उसके अंदर भी लगा हुआ है, जो पोल्यूटेड एयर अंदर आती है उसके अंदर बाद में फिल्टर लगे हैं, उसके अंदर एयर जाएगी तो वो फिल्टर होके जो प्यूरिफाई एयर है वो बाहर निकलती है। तो ये है कोल्ड कोरल दोस्तों, अगर आप देखोगे तो पूरे थ्रू आउट द वर्ल्ड हमें देखने को ये मिलते हैं, लेकिन जो दूसरे हैं ये ट्रॉपिकल रीजन के अंदर ही हमें देखने को मिलते हैं। उसको मैंने बता दिया आपको कौन सी डेट में, वो उसको डिटेल में एक बार इसको साथ में रख के पढ़ लेना, हो सकता है कोल्ड कोरल के ऊपर आपको क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि UPSC ने कभी इसके ऊपर खास क्वेश्चन कोई पूछा नहीं। Human trial for new HIV vaccine, अब HIV vaccine mRNA vaccine बनाई गई है, ठीक है, HIV के लिए। अब ये वैक्सीन काम कैसे करती है ऐसा, क्योंकि अभी इसका ह्यूमन ट्रायल स्टार्ट होगा। बी सेल की इम्यूनिटी जनरेट करती है, स्टिमुलेट करती है बी सेल, टी सेल। अगर आपने इस टॉपिक को कि डिफरेंट टाइप ऑफ वैक्सीन अगर आप जानना चाहते हो तो हमने कोविड सीरीज जो थी, कोविड सीरीज जो फोर, यहाँ पे मैंने सात टाइप की वैक्सीन को डिस्कस किया था, ठीक है। सिर्फ डीएनए वैक्सीन को डिस्कस नहीं किया, वो मैंने टू मिनट सीरीज में सैटरडे आपको कवर कर दूंगा, ठीक है जी। अब इसका ह्यूमन ट्रायल HIV का होना स्टार्ट होना है, ठीक है जी। खैर ये इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा तो नहीं है, क्योंकि भाई ये ऐसा नहीं है कि भाई लार्ज स्केल के ऊपर आ गई है वैक्सीन, अभी तो ह्यूमन ट्रायल होगा, उसको हम देखेंगे। अब देखो पहले उससे एमआरएनए वैक्सीन काम कैसे करती है। ट्रेडिशनल वैक्सीन आपने नाम सुना होगा, मान लीजिए कोई वायरस है, जैसे कोविड है, कोरोना वायरस है, उसको मैं थोड़ा सा हीट से या कैसे किल कर दूं, खत्म कर दूं, हमारी बॉडी के अंदर चला गया। अब हमारी बॉडी के अंदर चला गया, हमारी बॉडी है तो वो एंटीजन ही, हमारी बॉडी एंटीबॉडी जनरेट करेगी, है ना, नेचुरल। लेकिन कितने आप ऐसे एंटीजन कैसे कितने लार्ज स्केल के ऊपर लाने बड़े मुश्किल है, यही जो प्रॉब्लम रहती है, ठीक है जी। तो जो दूसरी टाइप की वैक्सीन कौन सी है, अगर मैं बात करूं यहाँ पे दोस्तों, आपको पता है कि हमने वहाँ पे पढ़ा था कि जो कोविड का वायरस है वहाँ पे स्पाइक प्रोटीन है उसके, जैसे वायरस है इसके प्रोटीन है, है ना। अगर ये वाला प्रोटीन उठा के मैं ह्यूमन बॉडी के अंदर कर दूं, भेज दूं, तो हमारी बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडी जनरेट करेगी और बाद में जब ओरिजिनल वायरस आएगा स्पाइक प्रोटीन से देके उसको पहचान लेगी, उसके अटैक कर देगी, है ना, सिंपल भाषा में। अब बात करते हैं कि एमआरएनए वैक्सीन क्या है। मैं थोड़ा सा हाईलाइट ही दे रहा हूं, डिटेल में मैंने वहां पे डिस्कस किया था। डीएनए जो है उसको हम कवर कन्वर्ट होता है आरएनए के अंदर, ट्रांसक्रिप्शन। उसके बाद प्रोटीन के अंदर कवर हो, कन्वर्ट होता है। प्रोटीन क्या है? स्पाइक प्रोटीन। स्पाइक प्रोटीन कौन सा है? जो आपका जो वायरस है उसके ऊपर, बॉडी के ऊपर लगा हुआ है, है ना, यही तो है स्पाइक प्रोटीन। पहली जो थी वैक्सीन उसके अंदर मैंने क्या किया, ये स्पाइक प्रोटीन उठा के ह्यूमन बॉडी के अंदर भेज दिया और वहां पे एंटीबॉडी जनरेट होगी। अब मैं क्या कर रहा हूं, एमआरएनए बेसिकली उसको उठा के ह्यूमन बॉडी के अंदर भेज रहा हूं, ठीक है। अब ये पहले हमने क्या किया था, ये वाला स्टेप जो था, स्टेप, इस स्टेप को उठा के ह्यूमन बॉडी के अंदर भेजा। अब मैंने एक स्टेप पीछे चला गया, एमआरएनए को भेज रहा हूं, ठीक है जी। अब एमआरएनए को भेज के होगा क्या, ये हमारे मन में क्वेश्चन आता है। देखो स्पाइक प्रोटीन है ये वाला, ठीक है, एमआरएनए का सीक्वेंस हमने एक लिपिड के अंदर कोट करके ह्यूमन बॉडी के अंदर भेज दिया। अब एमआरएनए बनाता क्या है, एमआरएनए दोस्तों क्या बनाता है, इसके आगे एमआरएनए प्रोटीन बनाता है, स्पाइक बनाता है, है ना। तो अब मैंने जब एमआरएनए ह्यूमन बॉडी के अंदर भेजा, वहां पे क्या बनाएगा, ये स्पाइक ही तो बनाएगा। अब जैसे ये बॉडी के अंदर स्पाइक बनाता है तो हमारी बॉडी उसको स्पाइक को अटैक करती है, क्योंकि वो उसको रिकॉग्नाइज कर लेते हैं। यही है प्रोसेस एमआरएनए की। तो आपके मन में सवाल आएगा कि भाई हम डायरेक्टली स्पाइक प्रोटीन भेजते हैं, एमआरएनए क्यों भेजना है? देखो एमआरएनए की जो वैक्सीन है उसको जनरेट करना बड़ा ईजी है, ठीक है, इसीलिए एमआरएनए वैक्सीन जो है वो हम प्रेफर करते हैं, क्योंकि इसकी कोडिंग है, है ना, आरएनए की कोडिंग है, तो अगर हम कोडिंग पता चल गई। और दूसरा जैसे मान लीजिए वेरिएंट होते हैं, वेरिएंट के अंदर भी एमआरएनए के अंदर आप थोड़ी सी कोडिंग चेंज की तो आप ईजिली ही उसको वेरिएंट को भी टैकल कर सकते हैं वैक्सीन के थ्रू, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एमआरएनए वैक्सीन जो है वो टेम्परेचर को कितने टेम्परेचर पे स्टोर करनी है कितने पे नहीं, उसके लिए बहुत ज़्यादा थोड़ी सेंसिटिव होती है। अगर HIV की बात करें तो HIV के अंदर भी एमआरएनए का कंसर्न है कि भी HIV बहुत टाइम से म्यूटेट हो गया है, ठीक है, तो इसका सक्सेस जो है वो देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में, क्या रिजल्ट आता है, ठीक है जी। अगर आपने डिटेल में बहुत सारी वैक्सीन है कोविड के अंदर, वहाँ पे क्लासिफिकेशन, तो वो आपने यहाँ पे दोस्तों डिस्कस की हुई है कोविड सीरीज 4, ठीक है जी, जून, जून 8, ठीक है। अगर आपने बाकी कोविड सीरीज देखनी है तो आप क्या करो, Sleepy Classes के ऊपर जाओ, वहाँ पे डीएनडी का फोल्डर है, वहाँ पे एक इंडेक्स का फोल्डर है, वहाँ पे आप कोविड वर्ड डालना तो कोविड से रिलेटेड सारे आपको आ जाएंगे। वहाँ पे कोविड सीरीज जो थी 1 2 3 4 5 वो सारी आप देख सकते हो वहाँ पे उसको। National Monetisation Pipeline, अब देखते हैं यहाँ पे इसमें क्या है। देखो अभी कुछ टाइम पहले गवर्नमेंट ने बोला कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन लेके आए। अब इसके अंदर था कि हम काफ़ी पैसा देंगे नेक्स्ट 5 ईयर, चाहे वो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर हो, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हो, काफ़ी उसके अंदर इन्वेस्ट किया जाएगा। गवर्नमेंट का ये मानना था भाई जब हम इतने यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे तो भाई वाकई में वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट काफ़ी जनरेट होगी, है ना। अब एम्प्लॉयमेंट जनरेट तो होगी, लेकिन यहाँ पे इतने लाख करोड़ रुपया देगा कौन, कहाँ से आएगा पैसा, है ना। तो गवर्नमेंट ने अब क्या लेके आई, नेशनल, National Monetisation Plan। अब इसके अंदर होगा क्या, देखो अगर आप देखोगे, मान लीजिए ए पॉइंट ए से बी तक हाईवे जा रहा है एक, है ना। अब हाईवे जा रहा है, इसके ऊपर टोल भी लगे हुए हैं, ठीक है दोस्तों, let us suppose दो टोल लगे हुए हैं। अब ये गवर्नमेंट इसको रिकवर करती है टोल को, और जो स्पेस है साइडों पे वो भी खाली पड़ी हुई है, है ना। तो गवर्नमेंट इसको इसको लीज के ऊपर दे देती है प्राइवेट कंपनी को, ठीक है जी। प्राइवेट कंपनी क्या करेगी, एक तो वहाँ पे टोल जो है वो अच्छे से कलेक्ट करेगी, जो रोड यहाँ पे ब्रेक है उसको ठीक करेगी। इसके अलावा यहाँ पे हो सकता है कि प्राइवेट कंपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए बाकी कंपनी आ जाती है ना, टोल के ऊपर एडवर्टाइजमेंट लगाओ हमारी, उसके ऊपर भी पैसा कमा सकती है। साइडों में होटल से लेके जो मर्जी, हॉस्पिटल से लेके जो मर्जी खोले, है ना। तो <coughs> ये वो पैसा काफ़ी कमा सकती है। इससे बेनिफिट क्या होगा, एक तो बेनिफिट है कि गवर्नमेंट ने जो लीज पे दे दिया, लेकिन गवर्नमेंट पैसा लेगी इसके बदले, तो प्राइवेट कंपनी पैसा दे देगी। इसको बोलते हैं मोनेटाइज कर दिया। गवर्नमेंट के बहुत से एसेट हैं, उनको मोनेटाइज करना है। जैसे मान लीजिए आपका रेलवे स्टेशन है, अगर आप देखोगे रेलवे स्टेशन में गए होगे तो साइडों पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी पड़ी हुई हैं, खाली ज़मीन पड़ी हुई है। इवन आपका जो रेलवे स्टेशन है वहाँ पे इतनी सारी सुविधाएं नहीं है हमें, है ना। तो प्राइवेट कंपनी को देंगे तो वो क्या करेंगे, वो बहुत सारी जो वहाँ पे मॉल खोल सकते हैं, जो भी उनको लगता है कि भाई हाँ ठीक है ये वाला ठीक है, कोई आ, आपने फूड प्लाजा वगैरह खोल दिया, ये सारी उनको आगे दे सकती हैं, जिससे वो पैसा भी कमा सकती हैं, क्योंकि लोगों को ज़रूरत भी है, वहाँ पे मिलता ही नहीं है खाने के लिए। तो ये सारी चीज़ें प्राइवेट वाले करेंगे, प्राइवेट वाले पैसा कमाएंगे और उसकी पोजीशन भी अच्छे से, क्लीनिंग भी सब कुछ हो गया और गवर्नमेंट को पैसा भी मिल गया। अब ये पैसा गवर्नमेंट बाद में इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर और इन्वेस्ट करेंगे। याद रखने की बात यहाँ पे ये है कि भाई इसके अंदर गवर्नमेंट जो है ऑनरशिप गवर्नमेंट के पास ही रहेगी। लेकिन जो अपोजिशन वाले बोलते हैं कि भाई आपने 15 से 20 साल दे दिया मान लीजिए, फिर तो आपने प्राइवेट सेक्टर के पास, तो वो बेसिकली प्राइवेटाइजेशन ही है, वो कोई ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ने लीज पे दिया या कुछ ऐसा है, ठीक है। ये क्रिटिसिज्म इसका है। इसके अलावा जो प्राइवेट सेक्टर है भाई, जैसे मान लीजिए आपका एक हाईवे है, प्राइवेट सेक्टर का क्या उसके अंदर इंटरेस्ट है। अगर पिछले कुछ सालों में देखें हमने डिसइन्वेस्टमेंट की बात की, तो भाई पहले ही अगर आप देखो पीएसयू वो पहले ही जो घाटे में जा रहे हैं, तो प्राइवेट कंपनी क्यों खरीदेगी, है ना। तो प्राइवेट जो लोगों का वहाँ पे इंटरेस्ट बहुत कम है। तो ये एक इशू है कि गवर्नमेंट क्या इसको जनरेट कर पाएगी इतना पैसा। तो रेवेन्यू, अब जैसे गवर्नमेंट का एसेट है उसकी रेवेन्यू कैसे मेजर करेंगे, गवर्नमेंट कैसे मेजर करेगी, ये भी एक इशू है, ठीक है जी। इसके अलावा अगर बात करें पावर सेक्टर जैसे है, मान लीजिए पावर सेक्टर दे दिया, ठीक है जी। अब वो हो सकता है कि कंपनी थोड़ा सा ज़्यादा पैसा ले, तो वो अब जब ज़्यादा पैसा लेगी कंज्यूमर के ऊपर भी बोझ पड़ेगा, ऊपर से पॉलिटिकल पार्टी, वहाँ पे रेगुलेटेड प्राइसेस हैं, ये सारी चीज़ें रहेंगी, है ना। इवन जो आप जैसे मान लीजिए मैंने अभी एग्जांपल दी हाईवे की, अब मान लीजिए आप को आपने वो लगा दिया टोल, अब प्राइवेट वाले अपनी मर्जी से टोल कलेक्ट कर रहे हैं, तो ये इशू रहेगा। सपोज करो जैसे फार्मर का भी प्रोटेस्ट हो रहा है, बाद में उन्होंने वहाँ पर कोई प्रॉब्लम होगी या कुछ ऐसे बहुत से इंडिया के अंदर प्रोटेस्ट होते रहते हैं। अब वहाँ पे अगर टोल प्लाजा को नुकसान होगा तो वो उसका कौन पैसा भरेगा, ये सारी चीज़ें क्लेरिफाई करने की ज़रूरत है। तो देखते हैं फ्यूचर के अंदर होता क्या है।
ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे चैलेंजेस हो गए, बेनिफिट क्या है, प्राइवेट पार्टिसिपेशन होगी, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि गवर्नमेंट का थोड़ा सा वो चीज़ भी अच्छी बनेगी और पैसा भी मिलेगा। गवर्नमेंट का टारगेट है पॉइंट एट एट ट्रिलियन जो है टू थाउजेंड जो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू के अंदर, उसके बाद वन पॉइंट सिक्स टू, अब इतना आता है नहीं आता वो ये देखते हैं। अब गवर्नमेंट ने सेक्टर वाइज ब्रेकडाउन किया है, twenty seven percent around road जो मैक्सिमम, उसके बाद रेलवे ट्वेंटी फाइव परसेंट, जो power transmission eight percent, power generation seven percent, अगर दोनों पावर का मिलाएं तो पंद्रह परसेंट। ये कुछ मेजर सेक्टर है यहाँ पे गवर्नमेंट फोकस करेगी। ठीक है दोस्तों, ओके। Ubharte Sitaare Fund, देखो बहुत सी ऐसी कंपनीज हैं, है ना, जो छोटी छोटी कंपनी हैं, मिड साइड वेंचर्स हैं भाई, जिनके अंदर पोटेंशियल तो है, एक्सपोर्ट करेंगे वो, है ना, कि कुछ जनरेट करेंगे, लेकिन उनके पास पैसा नहीं है। इन सभी के लिए गवर्नमेंट ने Ubharte Sitaare Fund बनाया, अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड है, है ना। अब ये Indian Exim Bank and SIDBI, ठीक है जी, सिडबी क्या करता है, एमएसएमई को फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है कि जो उसको सपोर्ट करता है, जो एग्जिम बैंक है एक्सपोर्ट इंपोर्ट वहाँ पे फाइनेंशियल हेल्प करता है, ठीक है। ये इसके लिए एक फंड बना दिया गया। अब बात होती है कि ये अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड है, ठीक है जी। देखो नॉर्मली अगर आप किसी स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करते हो, म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, छोटे छोटे इन्वेस्टर, लेकिन कुछ हाई नेटवर्थ जो होते हैं, जो इन्वेस्टर्स होते हैं एच एन आई, अब उनके पास पैसा बहुत है, तो उनको इनसे अलग जो ट्रेडिशनल जैसे स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट कर दिया आपने, म्यूचुअल फंड के अंदर, वो तो हो गया, लेकिन इससे अलग अगर आपने इन्वेस्ट करना है उसके लिए बनाया गया अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड। ऐसा नहीं है कि कोई भी हज़ार रुपये लेके इसके अंदर चला जाए, नहीं, ये बहुत ही लार्ज स्केल के ऊपर करोड़ों के अंदर गेम होती है, वहाँ पे जो इन्वेस्ट करेगा उसके लिए एक अलग से अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड बनाया गया सेबी द्वारा, तो उसको बोलते हैं अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड। तो ये फंड किस क्या है, ये बेसिकली ए आई एफ ही है। अब टू फिफ्टी करोड़ है, उसके अलावा और भी एलोकेशन जो है एक्स्ट्रा एलोकेशन की जा सकती है, ग्रीन शू ऑप्शन जिसको बोलते हैं, टू फिफ्टी करोड़ की। ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ पे हमने ध्यान देना है बस तीन चीज़ों पे जो मैंने आपको बताई है कि कौन ने किसने क्रिएट किया, उसका करेक्टर क्या है, अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड। अब तीसरी बात, क्या भाई हर एक कोई बंदा इसके अंदर जो है उसको जो सिलेक्ट किया है, जैसे मान लीजिए किस कंपनी को सिलेक्ट करना है जिसको हमने सपोर्ट करनी है, क्या सभी को कर सकते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। पहली बात तो उसकी यूनिक जो टेक्नोलॉजी के अंदर या कुछ ऐसा होना चाहिए कि भाई लगे गवर्नमेंट को हाँ या ये कमाएगा। दूसरी बात ऐसा भी है कि एनुअल टर्नओवर पाँच सौ करोड़ के आसपास होना चाहिए, ठीक है जी। तो जो उसकी मैनेजमेंट वगैरह वो परफेक्ट होनी चाहिए, गुड क्वालिटी प्रोडक्ट वो बनाती हो उसी के अंदर ही, क्योंकि भाई तभी तो हमारा एक्सपोर्ट बनेगा, है ना। अदरवाइज चीप प्रोडक्ट तो चाइना भी प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है, तो फिर वहाँ पे बात बनती नहीं है। अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड जो आ, मैंने बता तो दिया आपको क्या है, ये तीन कैटेगरी के अंदर है। अगर तीन कैटेगरी के अंदर फर्दर फंड्स हैं बहुत सारे, उन सभी का अगर आपने पूरा कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव आपको डिटेल कवरेज चाहिए तो सेवनटीन्थ मई डी एन डी को आपने देखना है, वो हमने वहाँ पे पूरा मैंने आपको डिटेल में बताया था, ठीक है। लंबा टॉपिक है, थोड़ा सा देख लेना। UCB, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स आरबीआई ने पहला बनाया। देखो पहले क्या होता था कि अर्बन जो कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, जैसे मान लीजिए अपना कमर्शियल बैंक है, वो तो प्रॉफिट के लिए कमाते हैं ना, लोगों ने पैसा जमा करवाया, वो आगे लोन दे दिया, ये सारा काम चल गया। कोऑपरेटिव बैंक के अंदर जो आपके पास पैसा जमा करवाता है, मेंबर है, वही उनकी वोटिंग शेयर भी होता है उसके अंदर, ठीक है जी। तो अब कोऑपरेटिव बैंक बनाए गए ताकि हम जो छोटे छोटे फार्मर हैं इनको पैसा दे सके, सपोर्ट कर सके। अब क्या हुआ कि जो कोऑपरेटिव बैंक है, अगर आपने पढ़ा होगा कोऑपरेटिव सोसाइटी है, है ना, ये सारी हमने पहले डिटेल के अंदर पढ़ा होगा। अब इसके अंदर जो जो पॉलिटिकल जो पार्टीज थी जो स्टेट की, उनका काफ़ी रोल रहता था। वो अपने वो जैसे मान लीजिए उन बैंक को बोल दिया कि ठीक है इसको लोन दे दो, उसको लोन दे दो, यही काम चलता था वहाँ पे, ठीक है जी। तो इन्फ्लुएंस काफ़ी था, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फेलियर देखने को मिला। तो रिसेंटली आरबीआई ने क्या किया, आरबीआई ने तो इसके ऊपर आरबीआई का जैसे कमर्शियल बैंक के ऊपर कंट्रोल है वैसा कंट्रोल नहीं रहता था। जैसे मान लो ऑडिट करना है, वहाँ पे स्टेट का भी रोल रहता था, आरबीआई का बहुत कम रोल रहता था। कुछ टाइम बाद आरबीआई यहाँ पे ऑडिट कर सकती थी, डायरेक्टली मैनेज नहीं कर सकती थी। तो आरबीआई ने रिसेंटली जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है एंड मल्टी स्टेट हैं उनको अपने अंदर डायरेक्टली कर लिया, ठीक है। अब ये हो गया तो आरबीआई का कंट्रोल बढ़ गया। उसके बाद क्या हुआ कि इन्होंने एक पैनल बैठा दिया कि भाई आप ये बताओ कि इसको जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है इसको और कैसे रिफॉर्म कर सकते हैं। अब ये एक तो आपने पैनल का नाम क्या है, किसके अंदर है, विश्वनाथन, ठीक है, ये नाम याद रखना है। इन्होंने सजेशन दिए, इन्होंने बोला कि एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन बनाओ, अब ये सारी कंट्रोल करेगी, ठीक है, यूसीबी को कि कैसे कंट्रोल करना है कैसे नहीं, एक तो ये करेगी। दूसरी बात, आप जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है उनकी क्लासिफिकेशन कर दो, ठीक है, कैसे हम उसको कंट्रोल करेंगे, कैटेगराइज करो पहले उसको। अब ये कैटेगराइज किसके, जैसे टीयर वन है, अप टू डिपॉजिट हंड्रेड करोड़ है तो टीयर वन के अंदर आएगी, टीयर टू हंड्रेड टू वन थाउजेंड है, tier three one thousand to ten thousand, tier four more than ten thousand. ये एक यहाँ पे इन्होंने सजेशन दिया। उसके बाद सुपरवाइजरी एक्शन फ्रेमवर्क कि कैसे मान लीजिए जैसे एनपीए बहुत ज़्यादा हो गया या सीआरएआर बढ़ गया तो उसके बेस के ऊपर आपको एक सुपरवाइजरी एक्शन फ्रेमवर्क बनाना पड़ेगा। एज सच ये प्री के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि भाई ये वाली जो रिकमेंडेशन है अगर तो फाइनलाइज हो जाती है फिर प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज आपको पैनल का नाम याद रखना है। स्टोरी बैकग्राउंड जो थी वो मैंने आपको बता दी। कोऑपरेटिव बैंक्स है वो कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है। जैसे मान लीजिए एक स्टेट से ज़्यादा है तो वहाँ पे multi state cooperative society act बनाएगा। इवन इसके अलावा भी आरबीआई गवर्न करती है through bank regulation act and banking law act के थ्रू, ठीक है जी। स्ट्रक्चर है, अर्बन है, ये वाली स्ट्रक्चर हमने पढ़ी हुई है, अर्बन है, रूरल है, ठीक है। अर्बन के अंदर शेड्यूल नॉन शेड्यूल होती हैं एंड रूरल है जो शॉर्ट टर्म लोन देती हैं, लॉन्ग टर्म लोन देती हैं। इनको फर्दर कैटेगराइज किया गया है, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है, डिस्ट्रिक्ट के लेवल के ऊपर है, प्राइमरी एग्रीकल्चर है, ऐसे। लेकिन अगर आपने किसी बैंक का एग्जाम दे रहे हो तब आपको एग्जैक्टली याद रखना है, अदरवाइज UPSC पर्सपेक्टिव से मैं एक डॉक्यूमेंट बना रहा हूँ जहाँ पे मैंने बैंक के बारे में थोड़ा थोड़ा एनबीसी उसका क्या फंक्शन है, क्या उसके लिए एप्लीकेबल है क्या नहीं, वो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है, उसको आप पढ़ लेना। ओके, अब Adoption की बात करते हैं। अब यहाँ पे चलते हैं, ये वाली चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ।
आपको पता है कि हमने सी ए आर ए पढ़ा था, जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है, उसके अंदर जो रिसेंट अमेंडमेंट हुई हमने थर्टी जुलाई डी एन डी के अंदर पढ़ी। वहाँ पे ये बोला गया मान लीजिए किसी पेरेंट ने चाइल्ड अडॉप्ट करना है, अब वो सी ए आर के पास जाएगा, ठीक है, उसको रिपोर्ट देगा, वो देखेगा भाई घर के अंदर इसके सब कुछ है जो ये बच्चा अडॉप्ट करना चाहता है। उसके बाद कोर्ट से एन ओ सी वगैरह ये सारा काम चलता है और बच्चा को अडॉप्ट करने की वहाँ पे परमिशन मिल जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे लेकिन दूसरी बात, अब यहाँ पे मान लीजिए कोई एनआरआई आया या फिर कोई ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया है या फिर कोई फॉरेनर है, वो आया, उसने चाइल्ड अडॉप्ट किया और उसके बाद बाहर चला गया, तो उसका जो फीडबैक है, है ना, क्योंकि कौन लेगा, इंडिया के अंदर है फिर तो सी ए आर ए वगैरह ये सारे देखते रहते हैं, अलग अलग बॉडीज बनी हुई हैं। लेकिन जब फॉरेन चला गया तो वहाँ पे फिर कौन देखेगा, ठीक है जी। तो वहाँ पे जो इंडियन डिप्लोमेटिक मिशन है ये रिपोर्ट देता है कि क्या बच्चा सेफ है या नहीं है। जैसे मान लीजिए फर्स्ट ईयर है तो क्वार्टरली बेस के ऊपर रिपोर्ट दे दी, सेकंड में जो सिक्स मंथ के बाद रिपोर्ट दे दी, तो ये सारी रिपोर्ट देता है। तो ये तो चिल्ड्रन वो हो गए जो एनआरआई बाहर से आया या ओसीआई आया या फिर फॉरनर आया, वो बच्चा अडॉप्ट कर गया। लेकिन जो चिल्ड्रन, जैसे मान लीजिए यहाँ पे किसी ने अडॉप्ट किया तो वहाँ पे इंडिया के अंदर, ठीक है, कोई इंडिया के अंदर पेरेंट है, उसने इंडिया के अंदर चाइल्ड अडॉप्ट किया, जो सी ए आर ए वाला मैंने आपको केस बताया, वहाँ पे क्या होगा कि जो लोकल बॉडीज बनी है वो चेक करेंगी क्या वो बच्चे को एक्सप्लॉयटेशन तो नहीं कर रहा है ना। लेकिन अगर मान लीजिए वो बच्चे के साथ उठ के बाहर चला गया, बाहर चला गया तो वहाँ पे एक्चुअल के अंदर किसको देखना चाहिए, इंडियन डिप्लोमेटिक मिशन को। लेकिन इंडियन डिप्लोमेटिक मिशन इसके अंदर एप्लीकेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि ना ही तो वो बंदा उस टाइम पे एनआरआई था जब उसने अडॉप्ट किया, ना ही ओसीआई, ना ही फॉरेनर, है ना, कुछ भी नहीं था। तो इसीलिए ये जो इंडियन डिप्लोमेटिक मिशन है इसकी जो ओवरसाइट है उसको इवेड कर जाता है, है ना, और वहाँ पे बच्चे की बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन होती है। इसीलिए जो Adoption रूल है, है ना, उसके अंदर ये कमी है। तो यहीं पे गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली अमेंड किया है। गवर्नमेंट बोला अगर मान लीजिए कोई इंडिया इंडियन जो है वो चाइल्ड यहाँ पे अडॉप्ट करता है, उसके बाद फॉरेन चला जाता है, वहाँ पे भी जो रिपोर्ट है वो इसके ऊपर एप्लीकेबल रहेगी इंडियन डिप्लोमेटिक मिशन की, ठीक है। तो ये एक इन्होंने जो अच्छी चीज़ की है। इसके अलावा अगर पर्सन एलिजिबल Adoption रूल 2017, वहाँ पे कौन कौन से पर्सन एलिजिबल हैं कि वो बच्चे को अडॉप्ट कर सकते हैं। एक तो यहाँ पे के मैरिटल स्टेटस के इरिस्पेक्टिव है, चाहे वो मैरिड हो अनमैरिड हो, वो अडॉप्ट कर सकता है। लेकिन यहाँ पे वो फिजिकली या मेंटली वो स्टेबल होना चाहिए बंदा जिसने अडॉप्ट करना है। अगर सिंगल फीमेल है वो मेल चाइल्ड फीमेल चाइल्ड दोनों को अडॉप्ट कर सकती है, सिंगल मेल है वो फीमेल चाइल्ड को अडॉप्ट नहीं कर सकता, ठीक है। अगर मैरिड है तो दोनों का कंसेंट लेना जरूरी है, ठीक है जी। अगर मान लीजिए जो मैरिड है तो अगर कोई चाइल्ड नहीं है तो वहाँ पे भी कुछ कंडीशन रखती है कि ठीक है दो साल के लिए आप मैरिटल रिलेशनशिप के अंदर रहना चाहिए, उसके बाद अडॉप्ट कर सकते हो, ठीक है जी। अगर पहले ही तीन से तीन, तीन से ज़्यादा बच्चे हैं तो तब भी अडॉप्ट कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही कम एक्सेप्शन है, नॉर्मली यहाँ पे प्रोहिबिटेड है, ठीक है दोस्तों।
ओके, Yuktdhara portal, अगर आपको याद हो भुवन जो इसरो का एक पोर्टल आया था, है ना, भुवन के अंदर क्या था, जैसे मान लीजिए आपका जो पंचायत के अंदर, ठीक है जी, पंचायत के अंदर आपका जो भी एसेट है उन उसको सारा आपको वो उसका जो पूरा मैप वर्क है वो सारा इंटरनेट के थ्रू आपको उस पोर्टल के ऊपर मिल जाता है, ठीक है जी। अब गवर्नमेंट ने एक पोर्टल निकाला है और ये भी भुवन के साथ ही अगर मैं बोलूँ उसी का ही पार्ट एक थोड़ी सी एक्सटेंशन मान लो, ठीक है जी। ये ISRO and ministry of rural development ने निकाला है। यहाँ पे होगा क्या, यहाँ पे बेसिकली जितने भी एसेट हैं, चाहे वो एमजी नरेगा के अंदर हो, चाहे हमने पर ड्रॉप मोर क्रॉप प्रोग्राम है, या वाटरशेड मैनेजमेंट है, या फिर कृषि विकास योजना, इसके अंदर बहुत सारा गवर्नमेंट ने काम किया, बहुत सारा एरिया है, वो सभी को जियो टैग कर देगा। मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि मैं कोई डेवलपमेंट करूँ तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे एक तो इन सभी की लोकेशन से लेके और हाई रेजोल्यूशन इमेज मिल जाएगी कि ये वाला गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट हो गया, ये ऑनगोइंग है और फ्यूचर के अंदर क्या स्कोप है, मैं उसी के हिसाब से प्लान करूंगा। This is called Yuktdhara portal. आपको क्या याद रखना है, UPSC सिर्फ दो चीज़ों के ऊपर फोकस करती है। पहली बात, ये किसने बनाया, ये मतलब किसने एफर्ट से आया, तो वो है अपना ISRO and ministry of rural development. दूसरी बात, अब ये इसका काम क्या है मेनली, ठीक है, तो ये किससे रिलेटेड है दोस्तों, ये है जियो टैगिंग से रिलेटेड, ठीक है जी। जो भी एसेट है उसकी जियो टैगिंग। बस दो वर्ड याद रखने, थोड़ा सा मैंने डिटेल में इसलिए बताया कि आपको थोड़ा ईजिली समझ आए। ओके, तो यहाँ पे क्या है आपके ऑप्शन, बिल्कुल ठीक है, साक्षी ने बोला है coral reef and algae are in symbiotic relation. जो ट्रॉपिकल कोरल है वो एल्गी के साथ सिम्बायोटिक रिलेशन रहते हैं। अक्षर ने बोला कि सर हम्म जन्म नरेगा भी है कि दो जो बारह साल के ऊपर के लिए अप्रूव है, approved for those above twelve year of age, ठीक है जी। मैं सैटरडे जो टू मिनट सीरीज़ है उसके अंदर जो अभी रिसेंटली जो नीडललेस वैक्सीन आई है उसको डिस्कस करूंगा, और जो भी आपके वैक्सीन से रिलेटेड हमने जो कोविड सीरीज़ के बाद कुछ अगर हुआ है वो भी वहाँ पे डिस्कस कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। सो आई होप कि आपको कुछ कोई भी क्वेरी हुई तो बता देना। सो, मिलते हैं next time, thank you very much.